नमस्कार दोस्तों, आज नेपाल हार कैसे गया? बड़ी अफसोस वाली बात है कि नेपाल PNG से हार गया। इस वीडियो में नेपाल के दो तीन समाचारों पर बात होगी, चीन नेपाल और नेपाल भारत। लेकिन पहले थोड़ा क्रिकेट की बात कर लेते हैं। दोस्तों, नेपाल आज बुरी कदर हार गया PNG से, और उस PNG से हारा जो PNG नेपाल को नहीं हरा पाती है। T20 मुकाबला PNG और नेपाल के बीच में पांच हुए हैं अब तक। पांच में चार नेपाल जीता है और एक PNG जीता है। मैं पुराने रिकॉर्ड की बात कर रहा हूं और आज उम्मीद ही नहीं थी कि नेपाल हारेगा। इससे पहले हमने वीडियो बनाई भी थी जिसमें बताया था कि नेपाल के जीतने के 100% चांस हैं। पिछले मैच में भी नेपाल ने PNG को लगभग चौरासी पिचासी रन से हरा दिया था, लेकिन आज उसी PNG ने नेपाल को छियासी रन से हरा दिया। नेपाल की बैटिंग देखेंगे आज इतनी रद्दी रही है कि 16.3 ओवर में सारे विकेट हो गए। इतना दबाव, और ये दबाव आया क्यों? ये दबाव आया कुशल भुर्तेल और विनोद भंडारी की वजह से। शुरू में ही नेपाल के विकेट हो गए। कुशल भुर्तेल पांच रन पे आउट, विनोद भंडारी चार रन पे आउट, गुलशन झा छह रन पे आउट, रोहित पौडेल बारह रन पे आउट, आसिफ शेख पंद्रह रन पे आउट, संदीप जोरा सत्रह रन पे आउट, यादव एक रन पे आउट। यादव ने तो इतने शर्म के काम किए आज। विनय यादव ने दस बॉल खेली जिसमें नौ बॉल डॉट रही। शायद ये बारहवां या तेरहवां ओवर था। विनोद यादव आए और नौ बॉल लगातार इन्होंने डॉट खेली, एक भी रन नहीं बनाया। एक रन बनाया था इन्होंने मात्र, ठीक है। उसके बाद नौ बॉल डॉट खेली और बाद में आउट हो गए। यानी आज विनय यादव ने एकदम रद्दी घटिया क्वालिटी की बैटिंग की है। T20 में मेडन ओवर नहीं होता है, बहुत कम चांस है, यानी कभी बीस पचास मैच होंगे तो जाके आपको कहीं सुनाई देगा कि मेडन ओवर हुआ। यहां मेडन नहीं हुआ, नौ बॉल हुई डॉट बॉल, यानी डेढ़ ओवर तक मेडन। करण केसी क्या करते हैं कि लास्ट में कुछ ना कुछ रन खींची लेते हैं, लगभग डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ की स्ट्राइक रेट से। करण केसी को आपने हमेशा देखा होगा, चार बॉल, आठ बॉल, दस बॉल खेलते हैं, पच्चीस तीस रन बना लेते हैं, ठीक है। लेकिन आज करण केसी भी नहीं चले। अब प्रेशर आ गया तो कहां से चलेगा। करण केसी सात बॉल में तीन रन बनाए मात्र, प्रेशर। अगर कुशल भुर्तेल और विनोद भंडारी कुछ रन मार दिए होते या विकेट भी बचा लिए होते तो बाद के जो प्लेयर थे उन पे प्रेशर नहीं आता और तब एक अच्छा खासा स्कोर खड़ा हो जाता या नेपाल मैच जीत जाता। आज के मैच में मैंने एक चीज देखा कि नेपाल के जो प्लेयर हैं वो प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते और इसी प्रेशर से आउट होते हैं। दिमाग में रख लीजिए, बड़ी जो टीमें हैं, उनके छह विकेट हो जाते हैं, तब भी वो प्लेयर प्रेशर में नहीं आते। प्रेशर पे हावी हो जाते हैं जो बड़ी टीमें हैं। आपने देखा होगा कि PNG शुरू में ही उसके तीन विकेट हो गए थे, लेकिन लास्ट में उन्होंने खतरनाक तरीके से खेला। देखिए, सही से बोले, PNG की भी बैटिंग नहीं चली। एस बाऊ हुआ, भाला हुआ या एल साइका हुआ, ज़ीरो रन, दो रन दो रन, तेरह रन, चौदह रन, तीन रन ऐसे आउट हुए, लेकिन एक इसमें चले, उरा, टी उरा, ये सैंतीस बॉल में इकसठ रन मार दिए, चार छक्के इन्होंने लगाए। बाकी PNG की टीम भी कोई खास नहीं चली है, और ए नाओ जो है वो दस बॉल में तीस रन ठोक दिए लास्ट में। तब जाके PNG एक सौ इकहत्तर रन बनाने में सफल हुआ। नहीं तो PNG के शुरू में ही विकेट गिर गए थे और उसी समय लग गया था कि नेपाल इस मैच को जीतेगा। तीन विकेट गिर गए थे तीस रन से पहले PNG के, और उस समय साफ़ क्लियर लग रहा था कि नेपाल ही इस मैच को जीतेगा। लेकिन क्या कंडीशन हो गई, नेपाल की पूरी टीम पिचासी रन बना के आउट हो गई। देखिए, नेपाल को हर मैच जीतना ज़रूरी है, कारण आप नहीं समझ पा रहे होंगे। जितना नेपाली टीम मैच जीतेगी उतना टॉप टेन की रैंकिंग की तरफ़ आगे बढ़ेगी। अभी रैंकिंग में सोलहवें नंबर पे है नेपाल की टीम। अगर ये लगातार मैच जीतती है तो पंद्रहवें पे आएगी, चौदहवें पे आएगी, बारहवें पे आएगी, दस पे आएगी। और नेपाल की टीम जिस दिन दस पे आ गई उस दिन उसके मुकाबले होंगे भारत, ऑस्ट्रेलिया आदि देशों से, बड़ी टीमों से। और तब नेपाली टीम एक मज़बूत टीम बनेगी, तब वो पाँचवें नंबर पे भी आ सकती है, दूसरे पे भी आ सकती है और पहले पे भी आ सकती है, क्योंकि तब नेपाली टीम का अनुभव बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। यानी नेपाली टीम को टॉप दस में आना है बस। टॉप दस में शामिल हो जाएगी तो आगे अपने आप बढ़ती है। और टॉप दस में आने के लिए नेपाली टीम को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, कोई मैच नहीं हारने होंगे। इस बार जो टीम ले जा रखी है नेपाल ने हांगकांग में, ये कुछ मजेदार टीम नहीं लगी दोस्तों मुझे। कह सकते हैं कि आज नेपाल ने जीतना था, लेकिन नेपाल हार गया, वो भी PNG से। PNG 1900 नंबर की रैंकिंग, नेपाल 16 नंबर की रैंकिंग। PNG को उतना मज़बूत टीम नहीं माना जाता है। अब बात करते हैं आगे। नारायण काजी श्रेष्ठ जो हैं वो फॉरेन मिनिस्टर बने हैं और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर। उनको चीन की तरफ़ से भी और भारत की तरफ़ से भी बधाई आई है। और किसने दी है बधाई? भारत के विदेश मंत्री जयशंकर प्रसाद और चीन के विदेश मंत्री Wang Ee, यानी दोनों बड़े नेताओं की बधाई आई है। क्यों आई है? क्योंकि रैंकिंग, रैंक सबका बराबर है, फॉरेन मिनिस्टर है। देखिए, एक चीज तो साफ क्लियर हो गई, ये जो नया गठबंधन नेपाल में बना है इसे लेके चीन काफी खुश है। और अभी ओली जी के ऊपर इल्जाम भी लगा था कि ये जो गठबंधन बनाया वो चीन ने बनाया, ये नेपाली मीडिया द्वारा ही, नेपाली लोगों द्वारा ही इल्जाम लगाया गया है। तो क्या सच में चीन ने बनाया होगा ये गठबंधन?
देखिए, ध्यान में रखिए, नेपाली कांग्रेस जो है वो दक्षिणपंथी है और और नेपाली जो पार्टियां हैं जैसे माओवादी, एमाले आदि, ये हैं वामपंथी पार्टियां। और जो वामपंथी पार्टियां होती हैं वो कहीं ना कहीं चाइना और रूस के प्रभाव में जरूर होती है, और कांग्रेस जो पार्टी होती है वो कहीं ना कहीं अमेरिका के प्रभाव में जरूर होती है। हाँ, केवल भारतीय कांग्रेस ही एकमात्र ऐसी पार्टी है जो कभी अमेरिका के प्रभाव में नहीं रही, बल्कि अमेरिका की दुश्मन पार्टी रही। दिमाग में रख लीजिए, भारतीय कांग्रेस हमेशा से ही अमेरिका की दुश्मन पार्टी रही है। अमेरिका ने तो उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पे एटम बम डालने के लिए हमला भी वो अपने सेवन फ्लीट को भी भेज दिया था। तो नेपाल में खेल तो चल ही रहा है सत्ता को गिराने का, सत्ता में अपने आदमी बिठाने का। और ये खेल कौन लोग खेलते हैं? भारत, चाइना और अमेरिका। अमेरिका अपने प्रभाव में नेपाल को रखना चाहता है, भारत चाहता है मेरे प्रभाव में, चीन चाहता है मेरे प्रभाव में। तो इसमें सफल कौन ज्यादा है? सफल इसमें चाइना ज्यादा सफल है। कारण चाइना ने कुछ और किया जो भारत ने नहीं किया, जो अमेरिका ने नहीं किया। चाइना ने क्या किया कि नेपाली यूट्यूबरों को पकड़ा और लगभग 2012-13 से, और उनमें फंडिंग की और बोला कि भारत और अमेरिका की बुराई करो। और नेपाल में तब ये ट्रेंड ही चल गया, भारत अमेरिका की बुराई करो और व्यू लो। ये मैं नहीं कह रहा, ये नेपाल के विश्लेषक ही कह रहे हैं, वो वीडियो भी है हमारे पास में। तो चीन सफल कैसे हुआ नेपाल में, यानी नेपालियों का जो दिमाग है अपनी तरफ खींचने में, क्योंकि यूट्यूबर जो है नेपाल में उनके ऊपर फंडिंग हुई। दोस्तों ये टॉपिक लंबा हो जाएगा, इसलिए ऐसा करते हैं, इस पे एक बार आपको साइबर युद्ध बताते हैं। मीडिया भी एक साइबर युद्ध ही होता है, इसके बारे में सटीक जानकारी आपको देते हैं कि कैसे बड़े देश आपस में झगड़ के छोटे देशों का नुकसान कर देते हैं या छोटे देशों को बर्बाद कर देते हैं छोटे देशों में अपना प्रभाव जमाने के लिए। छोटे देश की कोई गलती नहीं होती है, फिर भी जब बड़े देश आपस में टकराते हैं किसी छोटे देश वाले स्थान में, जगह पर, तो वो छोटा देश बर्बाद हो जाता है। लीबिया, सीरिया, इराक, अफगानिस्तान इसके उदाहरण हैं। नेपाल में भी भयंकर द्वंद्व चल रहा है भारत के, चीन, अमेरिका के बीच में, क्योंकि नेपाल ऐसी जगह पे स्थित है जहां पे भारत और चीन को कंट्रोल किया जा सकता है। इस कारण नेपाल पे सभी जो महाशक्ति देश है उनका फोकस रहता है। इस पे एक स्पेशल वीडियो आपको लेकर आएंगे। फिलहाल ये समझ लीजिए, कहीं ना कहीं मेरा भी मानना है कि कहीं ना कहीं इस नए गठबंधन को बनाने में चीन का हाथ जरूर है। नेपाल में जितनी भी राजनीतिक अस्थिरता होती है उसके पीछे भारत, चीन और अमेरिका का ही हाथ होता है। ये आप निश्चित तरीके से समझ लीजिए। धन्यवाद।